Hello friends and welcome to CDS preparation for 2020 under the ages of Wi-Fi study, defense exams. मैं हूँ सुनीन सर आपके साथ और लेकर के हैं एक नई सीरीज आपके लिए. छोड़ी मोडी बहुत लंबी चोड़ी बात नहीं करूँगा, सिर्फ सिंपली इतना बता हूँगा आपको जहान से सुने. छोटा सिशन है लेकिन इसमें बहुत सी ग्रामर आपको अभी अभी अवेलेबल होने वाली है, जिससे आप बहुत सी चीजों का पता लगा सकते हैं. ठीक है, question बिससे पहले के message में लेकर चलों, दोस्तों मैं आप से बात कहना चाहूँगा, प्लीज ध्यान देंगे, आपके, वाई-फा-इस्टेडी जो है, वाई-फाई-स्टेडी डिपेंस अग्स, और वाई-फा इस्टेडी लाइब टेस्ट, और दूसरा आपका वाई-वाई-स्टेडी लाइब टेस्ट, प्लीज, ठीक है ने? लाइब टेस्ट, इन दोनों चैनल का आप नाइक, So uwagę, श शेर करेंगे, ठीक है, thank you very much, आई ये चलते हैं, ठीक है, question number one, the housewife, आप पहले आप देख लीजिए, दोस्तो, आप थोड़ा से एक बर इसको देख लीजिए, it will give us some time, you know, to discuss and to talk to you, मन में गंदा जा, लगाईएगा, क्या होगा, चीक है, दोस्तो, आई ये teaching point के और चलता हूँ, इसमें teaching साथ में चल रही है, question answer नहीं है, जो cds के त्यारी करें, वो graduate उनके इतना दिमाग में चीज बैट जानी चाहिए, कि बंदा, example नहीं दे रहा है, बंदा पढ़ा रहा है, तो you should be proud of your scholar, you know, educator that he has been trying, you know, since long, you know, to take you into confidence and give you the teaching as well as, you know, the ramification which you call the practice round, you know, of the question answer, the cakes burning, cake जल रही थी, and rain, और भागी, कौन सी फॉर्म में, second फॉर्म में, to switch off the oven, oven को switch off करने लिए भागी, भागी, कौन से फॉर्म में, second फॉर्म में भागी है, और cake जल रही है, तो cake जल रही है, तो house wife को कैसे पता चला कि cake जल रही है, कि वो भाग गई, past tense में, तो वो भाग गई, अगर past tense में, तो उसने joke भी हरकत देखी है, वो भी past tense में होगी, smell present है, smell present है, smelling, बिना helping work के, participle, gerund या, adjectiveal, participle के mode में आ रहा है, work के ing में, कोई मतलब नहीं है, आख मीच के बोलेंगे आप, number C, wife ने, दोड़ना अगर past tense में किया है, तो सुनना भी जो है, वो past tense में किया है, और सही जबावा आपका, smelt past tense में आएगा, grammar होगी ने देखना दोस्तों teaching के साथ आगई ने, आपको 12 साल, 13 साल आपने English पढ़िए, पूरे साल बर English पढ़िए, 12 साल में आपने 12 बार अगर 12 क्लास में English पढ़िए, तो 144 बार पढ़िए, राइट, वो pattern गलत था, competition में वो pattern नहीं चलेगा, क्योंकि वो subjective English है, आपको क्या गहना दोस्तों, objective English पढ़ दिन इंडिया, एक प्राचीन कथा, सुन रहे हैं आप, एक प्राचीन कथा के अनुसार, राजयाशर हम जो है, वो रहा करता था भारत में, शरहम नाम का एक दक्षिन भारत में राजया हुआ करता था, प्राचीन एक लोग कथा, या किम अनुसार, in the event of का मतलब है, हो तो, ऐसा हो जाने पर डूटो करता है के कारण इन रेफरेंस करता है प्रसंग में और अकॉर्डिंड का मतलब है के अनुसार कुछ नहीं करना C4 चीता कर देना आपको और यहां कर देना आपको अकॉर्डिंड टू अकॉर्डिंड टू हिंदी फिल्म इंडूसरी के लेजंड है यहां तुम नहीं जाओगे या सव तुम को देर हो जाएगी तुम जाओगे तो तुम को देर नी हो जाएगी यह तो नहीं दोटattend नहीं है तेरा जाना और तेरा लेट होना एक धूसरे से जुणठे गूट है तेरा जाना और तेरा लेट होना एक दूसरे से जुड़े हैं इसका मतलब हम इसमें कंजिंग्शन का प्रियोग कर देंगे अन्लिस यू लीड नाव यू भी लेट दोस्तों सारे कुश्चिन आये हैं आपको बार्ट सीरियसली पढ़ना है समझ गया आप यहाँ पर यह सेंटेंस था हमारा कंडिशनल सेंटेंस का एक ही शिकायत आ सकती है कंडिशनल सेंटेंस में कि कंडिशनल सेंटेंस में अनलेस आएगा या अंटिल आएगा अंटिल तब आएगा जब यहाँ पर टाइम दी हो टाइम टाइम का मतलब ज़रनी साथ साड़े साथ दिया हो टाइम का मतलब ऐसी घटना जो समय से जुड़ी हो जब तक मैडम ना आजाए तुम यहीं बैठे रहो तब अंटिल आजाएगा क्योंकि मैडम का आना तुम्हारे जाने के समय को बतला रहा है जब तक चांद निकल जाए सुहाग ने पानी नहीं पीती करवा चोट पर तो जब तक चांद निकल जाए वहाँ भी क्या एगा दोस्तों अंटिल आएगा क्योंकि चांद का निकलना क्या है शर्ट नहीं है शर्ट तो क्या है चान तो निकलेगा भी निकलेगा हर दिन निकलता है तो शर्ट का हुई चंदरोदय समय होता है लो आईये next question इसको बियर न बुले, बियर पीने वाली होती है, बियर माने भालू, ठीक है पीने वाली वो बियर होती है, इसको लोग बियर क्यों कहते हैं, मुझे नहीं पता है, यह बियर है, बियर माने भालू, अरेस्टेट, इलिगली माने गैर कानूनी तरीके से शिकार, गैर कानूनी जिस शिकार की इजाजत नहोगेर कानुनी शिकार वो भी भालू जैसे संड़क्षित वन्यजीव का, वाइल लाइफ का, दोस्तों धान से सुन लेना, वाइल लाइफ में आप एंट्री करके illegal hunting करते हो, क्या कर रहे हो, illegally hunting कर रहे हो, का मतलब आप poacher हो, क्या हो, poacher हो, शिकारी, the poachers, the poachers were arrested, poachers कौन होते दोस्तों, जो reserve park में जा करके, और जीवों को मारते हैं, ऐसे जीवों को, जिनको की wildlife prediction act के अंदर prediction मिला हुआ है, यानि कि संदक्षी जीवों की हत्या, thank you, तो आपको कैसा लगा, फैसे बताइए पांच question करके, चलिए आपसे मैं कभी बात नहीं करता हूँ, दोस्तों पदा है मैं आपसे बात क्यों नहीं करता हूँ, मुझे इसलिए लगता है, कि आप लोग serious के अगर तैयारी करते हो, सारे के सारे graduates हो, या appearing graduates हो, appearing graduates का मतलब जिनका result हो गए, appear कर चुके हैं, दोस्तों आपसे भाशन बाजी करके, आपसे बाते करके, क्या फायदा है, यह time क्यो वेस्ट करना, आप इतने mature हो, इतने sincere हो, कि आप सीधा मुझे सुनोगे, कोई बकवास नहीं, कोई फाल्दोबाद नहीं, सीधा teaching, चाहे 20 मिनिट पढ़ें, लेक इसे कि छोटी कोई, एक batches में बच्चे ऐसे लिख देते, सर आपने सब का नाम लिया, मेरा तो चैट में नाम ही नहीं लिया, सर आपने मेरा तो कोई एक जिकर भी नहीं किया, अब समझे रहें दोस्तों, प्लीज, मैं आपसे बाते कम करूँगा, सीधा में, चोटा पढ़ condition perfect है, अगर condition perfect है, तो कौमा के बात का जो element आता है, वो होता है उस condition का result, कि प्रथम चर्ण में ऐसा हुआ होता तो ऐसा होता, या ऐसा नहीं होता तो ऐसा नहीं होता, तो result आ रहा है अगले चर्ण में, अब आपको करने का है fill in the blanks यो दिया, उसमें verb लेनी है, किसकी result की verb ल और इसके बाद third form आनी चीए, और third form आने के लिए hedge, have और head भी आएगा, hedge, have और head, अब चुकि past आएगा तो hedge, have तो आएगा नहीं, है न, head आना चीए, लेकिन head क्यों नहीं आएगा, क्योंकि past अगर शुरूरू में हो गया, तो दुबारा head से past नहीं होगा, तो किस से होगा have से past होगा, और plus verb की third form आएगी, तो अगर तुमने नियम follow कियोते हैं, तो तुम disqualify नहीं हुए होते, ये will है, काट दो, ये would है, लेकिन ये be है, verb की first form, हमें क्या चीए, third form, ये भी काट दो, ये will present है, ये भी काट दो, ये रहा आपका would past, ये रहा आपका have भी perfect, तो past perfect इस घर भी हो गया, ऐसे में आपका सही जवाब क्या हो जाए, आपका answer, answer हो जाएगा, D, am I right, देखो दोस्तों, ये teaching point के साथ में question आपके लिए, ठीक है धान रखना, the company let me dash time of work, the company let me, दोस्तों क्या होता है, make, get, let, help, इस तरह ही कुछ ऐसी verb होती है, जिनका जिकर बाद में कर होगी शायद first form, ये रखी, courage, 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 क्या सिखा आपने, कुछ verb ऐसी होती है, ठीक है, उसके बाद में हमें सब work की first form ही लेते हैं, और कुछ नहीं लेना है, जैसे late है, help है, make है इसके बाद, तो सही जवाब क्या हो गया, A for M दा बाद, सुनिसर के साथ CDS की त्यारी कर रहे है छोटा sweet लेकिन बहुत ही important session, sorry, और ये marathon session, 3 गंटे, 8 गंटे, 7 गंटी की, एक class, non-stop, video लगा दिया, camera लगा दिया, बगे जा रहे हैं, बाबा क्या पढ़ा लिया, पढ़ने वाले आप जैसे लोग 20 मिंट में पढ़ लेंगे, पढ़ाने वाले हमारे जैसे लोग 15 मिंट में पढ़ा देंगे, और नहीं तो 12 साल में इंग्लिस नहीं सीखी, तो 12 जनम और 12 शताब्दी में इंग्लिस नहीं सीख पाओ गया, am I right, समर्तन करें, please comment करें, अगर गलत हूँ, तो comment करें, I assume, that's with me, I assume, assume क्या है, work की first form है, present form है, I assume, present form है, तो यहाँ पर that everyone agrees, यह भी present है, everyone agreeing, participle है, कभी भी आपको बता है, subject के साथ में direct यह नहीं आ सकता, everyone to agree, यह भी main work नहीं बनी, that everyone, यह भी that everyone, यह दो common हो गए, इसका मतलब इन दो में से एक में result होगा, यह दो होंगे नहीं, तो two agree नहीं, that everyone agrees, मुझे लगता है, अगर कोई मुझसे सहमत है, V1 में S और ES डाल देंगे, तो agrees हो जाएगा, तो answer क्या हो जाएगा दोस्तों आपका, answer हो जाएगा आपका, sorry, B, क्या हो जाएगा आपका answer, B for Vrindavan, am I right, Bake Bihari, that is B, assume के साथ में आपको हमें सब first form लेनी है, ठीक है, वो present form में, और अगर singular है, तो उसमें S और ES, add कर देनी है, वो ऐसा rule है, क्योंकि, English में कुछ verb अपने साथ में दूसरी verb को agree करेगी, तो उसी time and tense mode में जाएगी, जिस time and tense mode में generally verb चली जाती है, एक्त question में आईए, क्या होगा, the rain for E, आप कीजिए दोस्तो, please, please, मैं आपको time कभी नहीं देता हूँ, मैंने आपको 30 seconds लिये, चली बात नहीं कि बहुत दिनों से मैंने आपको देने के बाद में, मैं आपको इसमें बताता हूँ, दोस्तों क्या होता है, इस तरह एक question क्या है, question बहुत long है, इसमें length बहुत जाता है, long है, long इसका अपने अपननी क्या बना दिया, noun बना दिया, long से length, length से एक और word बना सकते है, lengthy, right, ये भी एक बना सकते है, long से length, length से lengthy, बनाना चाहे है, बना लेंगे elongate, व्रिद्धी करन, elongate, am I right, ये वर्ब बन गया, और ज्यादा इसका inflection करना चाहते है, डिगरी वदल देंगे, longer, और ज्यादा बनाना चाहते है, क्या बन गया, longer, और लंबा, और इससे एक noun बनाना चाहते है, longevity, longevity, दिरगायो ये लंबाई उम्र की लंबाई से जुड़ा हुआ, longevity, चलो कर काम की बात करते है, the rainforest, वर्षावन, very important, बहुत मैतोपूर्ण है, if we do not want, यदि हम नहीं चाहते, flora मने वरस्पती, fauna मने जीव, found there to become, की वो हो जाए, extinct मने विलुक्त, वर्षावन हमारे लिए बहुत जरूरी है, तो हमें, हम यह नहीं चाहते कि वो विलुक्त हो जाए, इसलिए हमें वर्षा वनोगा क्या करना है, reserve तो पहले से सरकार कर देती है, nest कर देने से क्या होगा, nest कर देने से जीव, वैसे ही विलुक्त हो जाएंगे, जबकि हम नहीं चाहते कि विलुक्त हो जाएं, तो ऐसे में जसके तस बनाए भी नहीं रख सकते क्योंकि जी वो क्या बदी बढ़ती है इसलिए उनको संड़क्षन देना बहुत जरूरी है सही जाबाव है Preserving the Forest एक और वर्ड आ सकता है दोस्तों अगर यह होता तो हम Preserving भी नहीं लेते पहली प्रात्मिक्ता में क्या लेते Conserving Forest को सबसे ज़्यादा किस वर्ब से किया जाता है Conserving वर्ब से किया जाता है Conserving करना अपने आप में बहुत शांदार वर्ब है लेकिन चुकि यहां नहीं है Conserving तो उसका भाई ले लेंगे अपन Preserve आप बोलोगे Reserve, Reserve Government करती है Conserving जनता करती है Reserve Government करती है Parliament में कानून ला करके और Conserving या Preserve वहां के स्थानी निवासी जो होत किसी देश के जो Inhabitants होते है जो Natives होते है उस जमीन के उस Land के जो City जन होते है Country के वो करते है तो यह फर्क है दोस्तों मैंने आपको समझा दिया If I'd help him, he'd ass दोस्तों अभी हभी करा के गया हूँ पीछे आईए मेरे साथ If यह देखना आप If ठीक है क्या लेका मैंने If के बाद मैंने कहा कि अगर Head के बाद मैं Third Form वाला Pattern उतर जो दूसरे में भी Past आएगा और Have जरूर आएगा कहीने के और Work की Third Form आएगी Am I right? तो अगर उस Pattern को आपके लिए मैं सिखाऊ हूँ इस वाले वाक्य में क्या कमी होगी बताई आप यह जो वाक्य है इसमें मैं थोड़ा सा इंग चेंज करते हुए दिखाता हूँ आपको देखिए If I Had If से शुरूँ आप Head और Third Form है यह आपे यह वर्प की Third Form है पीछे कौन है दोस्तों? Head प्लस V3 है इसका मतलब If से जुड़ी भी जो होती है वो क्या होती है? Condition Condition हमारी Perfect Tense में है Head प्लस 3 में तो जो result आएगा यहां वो भी किस में आएगा दोस्तों? वो भी किस में आएगा? बोलिए वो भी Perfect में आएगा Am I right? Perfect में आएगा तो देखिए यह तो कड़ गया क्यों? क्योंकि यह Will है और यह कड़ेगा जी हाँ यह भी कड़ेगा क्यों? इसमें Heads of Heads नहीं है यह Have है और यह Third Form तो है लेकिन ओहो हो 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 यह Will है तो यह भी कड़ गया तो अब आपको आये चाहे मता है कुछ भी आख मीच करके C, D, S to clear कीजिए और बोलिए मेरा answer D होगा He would not have drowned He would not have drowned Am I right? वो डूबा नहीं होता वो डूबा नहीं होता drowned means डूबना होता drowned means किसी का डूब जाना होता है Am I right? वेन विल यू हेट डैस यूर assignment ये थोड़ा सा दिक्कत भरा question होगा ठीक है क्या होगा वेन विल यू तुम कब अपना assignment Assignment का मतलब होता है काम और काम अगर होता है और इसके साथ वेन आता है यानि कि कब कब तब इसका अर्थ क्या होगा पूरा करोगे बहिं और कुछ आई ही निसकता है ऐसा थोड़ी ये काम की पूजा करोगे काम के छोकन लगाऊगे काम का रायता बनाऊगे और काम को उसके बाद में Polish करोगे जूते के साथ में ऐसा थो होनी सकता जब काम है वेन माने कब तो उम्मीद क्या करेंगे, पूरा करेंगे, तो दोस्तों एक प्रिपुजी शायना आता है head in, head के साथ जैसे ही आप कभी head in बोलने की कोशिश करेंगे, head के साथ head in बोलने का मतलब है to finish, इसका रत क्या है, to finish, दूसरे सब्दों में इसका रत क्या है, to complete, when will you head in your assignment, am I right, ठीक ह और ये आपका हो जाएगा, सही जवाब इसमें, इसमें answer क्या निकल जाएगा, अगर आथ CDS की exam हो दिए तो आप जवाब कह देते, दोस्तों का जवाब होता 3, तो ध्यान से देंगे, मैं आपको thank you बोलना चाहूँगा, दो channel है हमने, पहले भी आपसे वादा किया था, ठी आपके regular exercise, ये क्या है regular exercise है, नए नए मुद्धो पर आपको मैं regular exercise करवाँगा, लेकिन इससे पहले एक वादा लेना चाहता हूँ, time मिले तो बाकी channel में कुछ अच्छे-चे slot सा वो देख लेना, और like, share, subscribe कर दें आपकी मर्जी, CDS वाले ऐसे भी किसी के सगे नहीं होते हैं क्यों उनको पढ़ाई के ला कुछ देखता ही नहीं, बिचारे कब तो like करें, बिचारे कब तो share करें, subscribe करें, लेकिन यकीन मानिये, National Defense Academy में, Officers Training Academy, Chennai में, ये जैरादून से ले कर गए, हैदराबाद तक आपकी हो, और एजिमाला से ले कर गए, आपकी यकीन मानिये, कोची बहुत बहुत ज़्यादा मेरे सेलेक्शन से, Defense Exam में बहुत से सितारे और वर्दी, you know, हमने सजाई अपनी मैनस से, आपका भी भला होगा, thank you very much, like, share, subscribe करेंगा, और बताएंगे कि ये session आपको, event आपको कैसा लगा, मैं NDA में, sorry, CDS में, Shorten Street session चलाऊँगा, आपको दो चीज इंप्रोव्मेंट जहां अंडरलाइन पार्ट को इंप्रूफ को नहें, और दूसरा है, आपका कौन सा, दूसरा आपका session है, वो है, ABCD का, PQRS का, तो उसे मैं दुबारा शूरू करूंगा, तब तक के लिए, thank you, so nice of you, good night.